Welcome everyone, मैं हूँ प्रतीक्षा। गाइस, कैसा हो कि जब सारे एलियंस ने मिलके अर्थ के ऊपर कब्जा कर लिया हो और एक हजार साल बीत जाए, जब सारे इंसान अपने इंसानियत को भूल जाएं कि वो लोग पहले कैसे जिया करते थे, तो क्या वो इंसान अपने पुराने जीवन को याद कर पाएंगे और उन एलियन से लड़ पाएंगे? तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम चलते हैं एक हजार साल बाद, जहाँ पे एलियंस ने इंसानों के ऊपर कब्जा कर लिया था। मूवी की स्टार्टिंग थ्री थाउजेंड के टाइमलाइन से होती है। यहाँ पे अब हमें ऐसे इंसान दिखाए जाते हैं जो कि पहले जैसे आदिवासी रहा करते थे उस तरीके से रह रहे थे, वैसे ही कपड़े पहने थे और साथ ही में गुफा में रहते थे छुप के। सारी टेक्नोलॉजी बंद कर दी गई थी क्योंकि एलियंस ने हमला कर दिया था। उन्होंने इंसानों को गुलाम बनाया और इसी के साथ में अर्थ के अंदर जितना भी इम्पोर्टेंट मटेरियल छुपा हुआ था उन सब के अंदर वो इंसानों को भेज के उस मटेरियल को निकालने के लिए वो इंसानों का यूज किया करते थे। पता चलता है कि एलियंस को जो सबसे ज्यादा चीज पसंद थी वो और कुछ नहीं बल्कि गोल्ड थी। ये एलियंस थोड़ा बहुत अंग्रेजों के जैसा बिहेव कर रहे थे, जैसा कि हमारा इंडिया सोने की चिड़िया हुआ करता था और अंग्रेजों ने आके उसे लूट लिया, वैसे ये एलियंस अर्थ के ऊपर आके अब इंसानों से सोना लेके जाना चाहते थे अपनी प्लेनेट पे। अब तक ऐसे कुछ लोग बचे हुए हैं जिन्हें एलियंस ने नहीं पकड़ा है। हम ऐसे ही एक ट्राइब की लड़की को देखते हैं जो कि अपने हस्बैंड जॉनी का वेट कर रही थी। जॉनी के फादर की तबीयत इतनी ज्यादा खराब थी कि उसे अपने ट्राइब से बाहर निकल के दवा लेने के लिए जाना पड़ा, लेकिन अब तक भी कई दिन गुजरने के बाद भी जॉनी नहीं लौटा था। जॉनी इतना लेट हो गया था आते आते कि उसके फादर तब तक मर चुके थे। अब तक हजार साल बीत चुके थे जब इंसान एलियंस के गुलाम बन चुके हैं। इंसानों को शुरुआत में लगा करता था कि वो एलियन से लड़ लेंगे और उनसे बच जाएंगे, लेकिन अब इस ट्राइब के लोगों की उम्मीद भी टूट चुकी है कि ये शायद कभी एलियन के चंगुल से बाहर निकल ही नहीं पाएंगे। लेकिन जॉनी इस टूटी हुई उम्मीद के साथ यहाँ नहीं जी सकता था। जॉनी कहता है कि मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और मैं अकेला ही उनसे लड़ूंगा। उसकी वाइफ उसे वहाँ जाने से मना करती है, लेकिन वो अपनी वाइफ की भी बात नहीं मानता। जॉनी जब आगे बढ़ता है तो उसे दो अनजान लोग मिलते हैं जो कि पूरी तरीके से शिकारी बन चुके थे। वो दोनों ही शिकारी जॉनी को देख के कहते हैं कि तुम आखिर जिंदा कैसे बचे और यहाँ तक कैसे पहुँचे। ये दोनों शिकारी बोलते हैं कि तुम आखिर जिंदा हो, इसका मतलब तुम भगवान के भेजे हुए बंदे हो, क्योंकि अब तक कोई भी इंसान जिंदा नहीं बचा है जो कि खुलेआम इस तरीके से घूम रहा है। जॉनी कहता है मैं किसी गॉड को नहीं जानता और अगर तुम किसी गॉड को जानते हो तो मुझे उनके पास ले चलो, मेरे पास कुछ खाने की चीजें हैं, इसके बदले मैं तुम्हें वही चीज दूंगा। ये दोनों अपने साथ जॉनी को एक ऐसे आइडल के पास लेके जाते हैं जो कि भगवान जैसे तो बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहे थे। जॉनी को लगा था कि गॉड एक इंसान है और ये दोनों मिलकर जॉनी को उस इंसान के पास ले जाएंगे। ये दोनों बताते हैं जॉनी को कि जब एलियंस ने हमारी दुनिया पे अटैक किया था तो यहाँ पे जितने भी भगवान रहा करते थे वो सारे यहाँ से चले गए। एक हजार साल के बाद में जितनी भी जनरेशन आती गई उनके दिमाग में से भगवान के नाम की हर चीज हट चुकी थी। उन्हें पता ही नहीं था कि आखिर भगवान की थ्योरी या फिर हिस्ट्री होती क्या है। किसी को नहीं पता कि वो दिखते कैसे थे, कहाँ रहा करते थे और कैसे हुआ करते थे। ये तीनों एक छुपी हुई जगह पे बैठे थे और खाना खा रहे थे, लेकिन उसी समय एलियंस इन्हें ढूंढ लेते हैं और पकड़ के अपने साथ ले जाते हैं। एलियंस इन तीनों को ही जमीनों के नीचे ले जाते हैं। पता चलता है कि एलियंस की नाक पे कुछ ऐसे वायर्स लगे हैं जो कि उन्हें सांस लेने में मदद मदद करते हैं। इंसानों को भी सांस लेने के लिए जरूरत थी ऑक्सीजन की और शायद ये वायर्स इंसानों के लिए ऑक्सीजन पास किया करते थे। इसी के कारण ये जैसे जमीन के नीचे जाते हैं तो इन्हें भी इन वायर्स को लगाना पड़ता है। नीचे जाने के बाद ये तीनों देखते हैं कि यहाँ के एलियंस बिल्कुल इंसानों के जैसे दिखा करते हैं। जॉनी यहाँ से भागने की कोशिश करता है लेकिन वहाँ के एलियंस उसे पकड़ लेते हैं, लेकिन इतनी ही देर में जॉनी उनसे फाइट करता है और एक एलियन के गन लेके उसे ही मार देता है। इसी समय यहाँ पे एलियंस का हेड जिसका नाम टर्ल था वो आता है। सारे एलियंस बताते हैं टर्ल को कि कैसे जॉनी ने उनके एक साथी से गन छीन लिया और उसके बाद में उसे मार दिया, लेकिन टर्ल को इस बात पे बिलीव ही नहीं होता कि आखिर एक इंसान ऐसा कैसे कर सकता है। इसी के कारण वो जॉनी को वापस से एक गन हाथ में देता है। जॉनी फिर से लड़ने की कोशिश करता है और वो एक एलियन को मार देता है। जॉनी और उसके साथ में दो लोग जो आए थे उन दोनों को भी उसी जेल के अंदर डाल दिया जाता है जहाँ पे इन्होंने और इंसानों को भी पकड़ा था। पता चलता है कि ये एलियंस इंसानों के ऊपर बहुत ज्यादा टॉर्चर करते हैं। पता चलता है कि नेक्स्ट मॉर्निंग इस सोसाइटी का जो अभी लीडर है टर्ल, उससे मिलने के लिए यहाँ पे एक और चीफ आता है। टर्ल उससे मिलके बहुत खुश था। वो बताता है कि मेरे जाने के बाद में यहाँ के नए चीफ यही होंगे, लेकिन वो चीफ आखिर टर्ल को बताता है कि कुछ वक्त तक अभी भी टर्ल को यहीं रहना होगा, उसे तब तक यहाँ पे रुकना पड़ेगा जब तक वो यहाँ का सारा सोना ऊपर तक नहीं पहुँचा देता। टर्ल को अब यहाँ पे नहीं रहना था, इसी के कारण वो यहाँ से जाना चाहता था, लेकिन अब जब टर्ल के लिए ऊपर से ऑर्डर्स आए थे तो उसे ये बात माननी पड़ती है। जिसके बाद सीन जेल की तरफ शिफ्ट होता है। यहाँ पे जॉनी के साथ बाकी सारे लोगों के लिए बहुत अजीब सा खाना दिया जाता है। उसी समय में एक लड़के को देखते हैं जो कि जॉनी और बाकी लोगों को कहता है कि यहाँ पे सबसे पहले रूल है कि मैं ही खाना खाऊंगा, नहीं तो कोई भी नहीं खाएगा। जॉनी को ये बात पसंद नहीं आती, जिसके बाद में जॉनी और उस लड़के के बीच में बहुत गंदी फाइट होती है और जॉनी उसमें जीत जाता है। जॉनी कहता है कि अभी हमारे सामने इतनी सारी प्रॉब्लम्स है कि हम खाने के लिए नहीं लड़ सकते हैं, अगर हम एकजुट हो जाएं तो मिलकर लड़ भी सकते हैं, इसीलिए आज के बाद हम सब लोग एक जैसे हैं और मिल बैठ के खाना खाएंगे। ये सारे लोग अब जॉनी की बात से इन्फ्लुएंस होने लगे थे, जिसके बाद सीन टर्ल के ऊपर शिफ्ट होता है। उसे पता चलता है कि उसका एक जूनियर एक फाइल उसे छुपा रहा है, लेकिन यही बात टर्ल को पता चल जाती है। वो जूनियर से इसी फाइल के बारे में पूछता है। वो जूनियर बताता है कि उसे ये फाइल माइनिंग के दौरान मिली थी एक गुफा के अंदर, एक ऐसी माइन है जिसके अंदर बहुत सारा सोना है। तब चीफ टर्ल कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम इस सारे सोने को हथियाना चाहते हो, इसी के कारण तुम इस फाइल को छुपाना चाहते थे। तब वो जूनियर बताता है कि ऐसी बात नहीं है, असल के अंदर हम उस गुफा के अंदर जा ही नहीं सकते। चीफ टर्ल के दिमाग में कोई और आइडिया था। वो कहते हैं कि अगर हम नहीं जा सकते तो क्या हुआ, लेकिन हम इंसानों को तो वहाँ भेज सकते हैं ना। इस जूनियर को चीफ का ये आइडिया ठीक नहीं लगता, इसी के कारण चीफ टर्ल उसे बहुत बुरी तरीके से मारते हैं। चीफ टर्ल अपने जूनियर के साथ में एक सीनियर के पास जाता है और उससे पूछता है कि अब हमें आगे जाके क्या करना चाहिए। टर्ल के पास एक आइडिया भी था कि वो इंसानों को वहाँ लेके जाएंगे और उस जगह पे खुदाई करने के लिए कहेंगे, लेकिन सीनियर इस बात के लिए मना कर देता है। उसे भी ये चीज गलत लगने लगी थी। तब टर्ल और उसका जूनियर वहाँ से चला जाता है। बाहर जाने के बाद वो जूनियर टर्ल को कहता है कि क्यों ना हम उस सोने को निकलवा के आधा आधा बांट ले, जिसके बारे में कभी किसी को पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि अब तक भी इसकी रिपोर्ट किसी भी सीनियर के पास में गई नहीं है। टर्ल ने असल के अंदर यहाँ पे बहुत ज्यादा चालाकी करी। उसने अपने ही जूनियर की सारी बातें रिकॉर्ड कर ली। वो कहता है कि अब तुम्हें मेरा काम भी करना पड़ेगा और इसके बदले में तुम्हें चुप भी रहना पड़ेगा। अगर तुमने कोई भी चालाकी करी तो मैं ये तुम्हारी सारी बात सीनियर्स तक पहुंचा दूंगा। इस जूनियर का नाम का था। का ये सारी बातें सुन के बहुत परेशान हो जाता है कि अब आखिर वो आगे क्या करेगा। वो सोचता है कि अगर उसके प्लेनेट वालों को यानी कि सीनियर्स को अगर यही सबूत मिल गया तो शायद वो खतरे में आ जाएगा। मेन गेट पे आने के बाद इन दोनों को कैमरे के थ्रू पता चलता है कि जॉनी यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है। तब वो कहता है कि एक काम करो, जॉनी के साथ जो लोग भी भाग रहे हैं उनके ऊपर कुछ कैमरे लगा के उन्हें भागने दो, ताकि बाहर जाने के बाद हमें पता चल सके कि आखिर वो क्या क्या करते हैं और इसी के साथ में क्या क्या खाना पसंद करते हैं। हम वही चीजें उन्हें देंगे और उसके बदले उनसे काम करा सकते हैं। जॉनी और उसके दोनों दोस्त यहाँ से भाग निकलने में कामयाब हो जाते हैं। उन्हें लगता है, इन तीनों को लगता है कि ये सब कुछ इन्हीं की प्लानिंग है और इन्हें किसी ने भी देखा नहीं होगा। भूख लगने के कारण इनके सामने एक चूहा आता है और जॉनी का साथी उसी चूहे को खा लेता है। जॉनी को पता चलता है कि उसके और उसके साथियों के कपड़ों के बटन पे कैमरे लगे हैं। इसी के कारण वो सारे कैमरों को तोड़ना शुरू करता है। ये बात चीफ टर्ल को पता चल जाती है। इसी के कारण वो अपने कुछ शिप्स को जॉन के पीछे भेजता है। ये तीनों अभी तक जिस जगह पे पहुंचे थे उसी जगह से एलियंस एक बार इन तीनों को वापस से पकड़ के अंदर ले आते हैं। जॉनी को जिसके बाद में एलियंस चीफ टर्ल के सामने ले आते हैं। चीफ टर्ल उसके ऊपर बहुत गुस्सा करता है और इसी के साथ में उसे एक चेयर पे बिठा देता है। उसके दिमाग में एक ऐसा ट्रांसमिशन डाला जाता है जो कि सारी एलियन से जुड़ा हुआ था, उनकी लैंग्वेजेस, उनकी हिस्ट्री और भी काफी सारी नॉलेज, ताकि चीफ टर्ल उसे अपनी लैंग्वेज में बात कर सके। साथ ही में अगर वो समझ जाए तो वो बाकी लोगों को भी समझा सके कि चीफ टर्ल चाहता क्या है। जॉनी अपने साथियों के पास में वापस आता है और बताता है कि इन एलियंस ने मेरे दिमाग में बहुत कुछ डाला है, मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं उनकी लैंग्वेज को समझ सकता हूँ। अगर मैं ये सारी चीजें समझने लग गया तो शायद हम जल्दी मिलके उनके ऊपर हमला कर सकते हैं। जब जॉनी अभी तक भी पूरी लैंग्वेज नहीं सीख पाया था तो एक बार फिर से एलियंस उसके ऊपर ये प्रोसेस फिर से स्टार्ट करते हैं। इस बार ये सारी चीजें सक्सेसफुल होती है, यानी कि जॉनी के पास एलियंस का सारा डेटा था, वो एलियंस की लैंग्वेज समझ सकता था, उनके प्लान्स को समझ सकता था और इसी के साथ में उसके दिमाग में हजारों साल पहले रहने वाले इंसानों की लाइफस्टाइल भी आ जाती है। इस बात से चीफ टर्ल को भी बड़ी खुशी होती है और वो जॉनी को कहता है कि अब तुम्हें हमारा काम करना पड़ेगा। जॉनी कहता है मैं तुम्हारा काम करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इसके बदले तुम किसी इंसान को नहीं मारोगे। टर्ल ये बात मान जाता है, जिसके बाद वो जॉनी को और उसके सारे साथियों को एक ऐसी गुफा में लेके जाता है जहाँ से कोई भी इंसान भाग नहीं सकता और अगर भागने की कोशिश करेगा तो फिर ये एलियंस उसे मार देंगे। इसी समय पता चलता है कि यहाँ पे कुछ और ट्राइब के लोग पहुंच जाते हैं जो कि जॉनी और उनके साथियों को देख के सोचते हैं कि एलियंस इन्हें टॉर्चर कर रहे होंगे। इसी के कारण वो चीफ टर्ल को मारने वाले थे, लेकिन तभी जॉनी उन्हें रोक देता है। जॉनी उन सबको समझाता है कि अगर आज हमने टर्ल को मार दिया तो शायद इसके पास में रहने वाले हमारे जितने भी लोग हैं एलियंस उन सबको मार देंगे। तब तक का यहाँ पे जॉनी की वाइफ को लेके पहुंच जाता है। जॉनी की वाइफ उसे ढूंढते हुए यहाँ तक पहुंच गई थी और का ने उसे पकड़ लिया। उसके गले में एक ऐसी डिवाइस लगा दी जाती है जो कि कभी भी ब्लास्ट की जा सकती थी। चीफ टर्ल जॉनी को कहता है कि अगर तुमने हमारी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हारी बीवी को जान से मार दूंगा। ना चाहते हुए भी जॉनी और उसके सारे साथियों को एक बार फिर से आगे होके जेल में बंद होना पड़ता है। टर्ल अपनी इस खुशी को सेलिब्रेट कर ही रहा था कि तभी यहाँ पे उसका सीनियर पहुंच जाता है, क्योंकि उस सीनियर को ये बात पता चल गई थी कि टर्ल और उसका जूनियर का ये दोनों ही मिलके इंसानों को उस इलीगल सुरंग के अंदर भेज रहे हैं जहाँ पे माइनिंग कराना बिल्कुल मना था। उस गुफा के अंदर ऐसे रेडिएशंस हैं जो कि एलियंस के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है। अगर एलियंस वहाँ पे जाएंगे तो ये उन गैसेस को चेंज कर देंगे जिस गैसेस के अंदर ये एलियन सांस लिया करते थे। लेकिन टर्ल ये बात नहीं मानता, उसे तो वहाँ से बस सोना निकालना था ताकि वो अपने प्लेनेट पे वापस जा सके। जिसके बाद में चीफ टर्ल बोलने लगता है अपने ही सीनियर से कि उसे ये बात अच्छी तरीके से पता है कि एलियंस के लिए जितना भी हिस्सा आता है उससे बहुत ही कम हिस्सा इन एलियंस को मिला करता है। वो सारे एलियंस को यही बताता है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है और अगर यही बात एलियंस को पता चल गई तो ये सीनियर खतरे में आ जाएगा। इसी के कारण चीफ टर्ल बताता है कि अगर उसने टर्ल की बात नहीं मानी और उसका साथ नहीं दिया तो ये सारी सच्चाई वो सारे एलियंस के सामने ला के रख देगा। सीनियर को ना चाहते हुए भी बात माननी पड़ती है, जिसके बाद में टर्ल अपने साथ में जॉनी और उसके सारे साथियों को एक शिप के जरिए उसी जगह पे ले जाता है जहाँ पे इन्हें माइनिंग करनी थी। टर्ल बताता है कि अब मैं यहाँ पे तुम लोगों को लेने के लिए चौदह दिन बाद आऊंगा, तब तक मुझे बहुत सारा सोना चाहिए और अगर यहाँ से किसी ने भागने की कोशिश करी तो तुम लोग मारे जाओगे। जॉनी पहले से काफी ज्यादा इंटेलिजेंट बन चुका था, इसी के साथ उसके दिमाग में वेपन्स की भी समझ आ गई थी। जॉनी इतना ज्यादा इंटेलिजेंट हो चुका था कि वो सब लोगों के साथ में बैठ के एक प्लान बनाता है कि यहाँ पे हम लोग दो टीम बनाएंगे, एक टीम जो कि सोना ढूंढेगी, वहीं पे दूसरी टीम जो कि हथियार ढूंढेगी, ताकि अगर कोई भी मुसीबत आए तो ये लोग एलियंस के ऊपर अटैक कर सके। जॉनी कहता है कि अगर हमें यहाँ पे सोना नहीं मिला तो हम पास ही की जगह पे वापस से खुदाई कर सकते हैं जहाँ पे पक्का हमें सोना जरूर मिलेगा। टर्ल के दिमाग में जब इंसानों का इतिहास डाला गया तो उसे ये बात भी पता चल गई कि इस माइनिंग के अलावा पास में भी ऐसी गुफा है जहाँ पे काफी सारा सोना मिल सकता है। जॉनी के बताए अनुसार अब एक टीम सोना खोदने के लिए जाती है, वहीं पे जॉनी के साथ में कई सारे लोग ऐसी जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे कई सारे हथियार पड़े थे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज की वहाँ पे एक न्यूक्लियर मिसाइल इन लोगों को मिल जाती है, लेकिन जॉनी को अब तक इसे ऑपरेट करना नहीं आता था। जॉनी के एक साथी से गलती से प्रोजेक्टर स्टार्ट हो जाता है, जिस प्रोजेक्टर के अंदर सब कुछ लिखा था कि आखिर इस न्यूक्लियर मिसाइल को स्टार्ट कैसे किया जाएगा। जॉन के साथ अब बाकी सारे लोग बेस पे पहुंच गए थे जहाँ पे माइनिंग चल रही थी। जब टर्ल जॉनी के पास आता है तो जॉनी उसे ऐसी ब्रेक देता है जो कि आज से पहले खुद टर्ल ने भी नहीं देखी थी। वो जॉनी से बातचीत नहीं करता, लेकिन उस गोल्ड को चेक करके वहाँ से चला जाता है। रात होने पे एक बार फिर से इन सबको जेल के अंदर डाल दिया जाता है, जिसके बाद यहाँ पे का पहुँचता है। जॉनी का को कहता है कि तुम चाहो तो हमें यहाँ से बाहर निकाल सकते हो, क्योंकि इसके बदले मेरे पास में तुम्हारे वो रिकॉर्डिंग्स है जो कि टर्ल ने तुम्हारे खिलाफ करे थे। का ये बात मान जाता है और जॉनी का साथ देते हुए उसे जेल से बाहर निकाल देता है। जब सारे इंसान यहाँ से भाग रहे थे तो जॉनी अपनी वाइफ को बाहर निकाल के सबसे पहले उसके गले से उस डिवाइस को निकालता है और उसके बाद सारे इंसान एलियंस के बेस पे बहुत बुरी तरीके से अटैक कर देते हैं। टर्ल को ये बात पता चलती है और वो जॉनी के ऊपर अटैक करने के लिए आता है। टर्ल के हाथ में जॉनी लग चुका था। जॉनी इससे पहले कई सारे अटैक कर चुका था, जिसके कारण बहुत ज्यादा नुकसान होता जा रहा था। एलियंस का बेस पूरी तरीके से टूटने लगा था। ये एक ऐसा बेस था जो कि बहुत मोटी परत से बना था ताकि एलियंस अंदर आराम से सांस ले सके। जब वो पूरी परत नहीं टूटी थी तो इन्हीं इंसानों में से एक इंसान ने अपनी कुर्बानी दी और उसके ऊपर बहुत बड़ा ब्लास्ट किया। मोटी परत अब टूट चुकी थी। जॉनी ने असल के अंदर एक और बहुत बड़ा काम किया, उसने एलियंस की टेलीपोर्टेशन मशीन को भी कब्जे में ले लिया था। ये वही मशीन है जिससे कि एलियंस की सारी टीम यहाँ अर्थ के ऊपर पहुंचती है और वहाँ से सामान उस प्लेनेट के ऊपर जाता है। जॉनी ने यहाँ पे उस टेलीपोर्टेशन मशीन के थ्रू एक बहुत बड़े न्यूक्लियर बॉम्ब को एलियंस के प्लेनेट पे भेज दिया था। उस प्लेनेट पे जाते ही वो बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है और उसके बाद में एलियंस की पूरी प्रजाति ही खत्म हो जाती है क्योंकि वो प्लेनेट ही खत्म हो गया था। इधर अर्थ पे भी कई सारे एलियंस मारे जा चुके थे क्योंकि उनकी जो शील्ड थी ऑक्सीजन लेने की वो खत्म हो गई थी। जॉनी ने चीफ टर्ल को तो अब कैद कर लिया था और उसे कैद किया गया था सोने के बीच में, क्योंकि उसे हर समय गोल्ड ही चाहिए था। जॉनी आके टर्ल से कहता है कि तुम अब पूरी जिंदगी सोने के बीच में सड़ोगे, जैसे कि तुमने इंसानों के ऊपर टॉर्चर किया था। इस समय यहाँ पे टर्ल का जूनियर का आता है। उसे लगता है कि का जरूर उसे यहाँ से छुड़ा लेगा, लेकिन का अब टर्ल का जूनियर नहीं था, बल्कि वो अब जॉनी का साथी बन चुका था। वो खुद अपनी गन जॉनी को देता है। वो इंसानों का साथ देना चाहता था। टर्ल को इसलिए जिंदा रखा गया था ताकि अगली बार अगर इनकी स्पीशीज से कोई भी एलियन यहाँ पे कब्जा करने के लिए आए तो वो टर्ल के बदले उस सारे मामले को रफा दफा कर सके। जॉनी और का बाकी सारे इंसानों के साथ मिलके एक बार इंसानों की प्रजाति को वापस से ठीक करना चाहते थे। और इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।